Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, मैं एक और न्यू रीडिंग के साथ आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? आई होप कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो मैं रीडिंग करने वाली हूँ आप सभी के लिए, टॉपिक है, हम जानेंगे कि आपकी लाइफ में नेक्स्ट क्या आ रहा है, what is coming next in your life. ठीक है, आपकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में आगे आपको क्या देखने को मिलेगा, क्या आप अट्रैक्ट कर रहे हैं, ये सारी बातें मैं यहाँ पर पता लगाऊंगी। तो स्टार्ट करते हैं बिना देर करे और देख लेते हैं क्या आता है आपके लिए। शुरू करने से पहले हमेशा की तरह मैं बता दूं आपको कि ये general reading है, तो हो सकता है आपके साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो। So please keep an open mind. And ये timeless reading है तो आप कभी भी यहाँ अगर पहुँचते हैं तो आप देख सकते हैं। चलिए अभी स्टार्ट कर लेते हैं reading. Wow, we have two of cups. पहला ही कार्ड बहुत अच्छा है, two of cups. The chariot number seven, ये कार्ड भी बहुत प्यारा है। वाटर साइन है यहाँ पर अभी तक, Cancer, Scorpion, Pisces. We have hermit, Virgo number nine. We have four of pentacles number four. ये कार्ड आ गया हमारे पास, tower. Strength number eight, Leo energy, Scorpio, Aries, Virgo, Cancer and Leo sign है यहाँ पर बहुत स्ट्रॉन्ग अभी तक। ओ wow, we have wheel of fortune number ten, the wheel of fortune card है इधर। And we have the world. Wow, तीनों स्पिरिचुअल कार्ड्स आ गए हैं। तो you need to believe in God a lot right now. Wow, we have the moon card here. Back to back major arcana से कार्ड्स आ रहे हैं। इस रीडिंग में सबसे ज़्यादा मेजर अरकाना से ही कार्ड्स आए हैं। And eight of wands, Aries, Leo, Sagittarius and okay, काफ़ी कंफ्यूज दिख रहे हैं आप राइट now अपनी ज़िंदगी में। आपको लग रहा है पता नहीं आपके सारे गोल पूरे हो पाएंगे या नहीं, आपको अबंडेंस मिलेगा लाइफ में या नहीं, और अबंडेंस तो छोड़िए एटलीस्ट पीस मिलेगा लाइफ में या नहीं, बिकॉज आप बहुत कंफ्यूज हैं, आंखों पे पट्टी है, क्या करें, किस डायरेक्शन में आगे बढ़ें। Right now you are lost totally. ये इस वजह से भी हो रहा है because you are dealing with this moment, tower moment. That is why it is happening in your life and it is continuously happening. So guys don't worry, because uh, मैं जो चीज़ें यहाँ देख पा रही हूँ ये एक फ़ेज़ है आपकी ज़िंदगी में और कुछ नहीं है, और ये फ़ेज़ आपको कुछ बस सिखा के जाएगा।
आपकी लाइफ में जो नेक्स्ट फेज आने वाला है, जो भी आप नेक्स्ट अट्रैक्ट कर रहे हो, सबसे पहली बात जो मुझे दिख रही है, देखो आपके सोलमेट, अगर आप एक सोल कनेक्शन में हैं, आपके सोलमेट कनेक्शन में ना अभी बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ रहे हैं। आपके पार्टनर आपके पास आने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कुछ मजबूरियां हैं कि वो नहीं आ पा रहे हैं, बातें छुपाई जा रही हैं, नहीं बता रहे हैं क्या इनको आ, सोच रहे हैं आपके लिए, क्या कैसा फील कर रहे हैं, बिल्कुल रिवील करने के लिए रेडी नहीं है, बिकॉज टावर मोमेंट चल रहा है यहाँ पर। ऐसे में इस सिचुएशन में राइट नाउ आपको बहुत ज़्यादा ग्रेट सपोर्ट की ज़रूरत है और वो ग्रेट सपोर्ट मुझे ये चारों कार्ड यहाँ बता रहे हैं कि आपके साथ डिवाइन है ऑल द टाइम, आपके साथ डिवाइन है, आपको स्ट्रेंथ देंगे, आपको ब्लेसिंग्स देंगे, आपको guidance देंगे, आपको सब कुछ बताएंगे जो आपके लिए जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसीलिए ना यहाँ पर जो चीज़ें आई हैं आपके लिए, आ, आने वाले टाइम में, भले ही चाहे अभी आप टावर मोमेंट फेस कर रहे हैं, लेकिन आने वाले टाइम में ओवरऑल आपके पास गुड लक आ रहा है, गुड फॉर्चून आ रहा है, ब्लेसिंग्स आ रही हैं, अबंडेंस आ रहा है और आपको सबसे अच्छी बात है क्लैरिटी आ रही है। कुछ लोगों के लिए सच में ये इमिग्रेशन प्रोसेस हो सकता है जो कि आपका सच में क्लियर हो जाएगा। आपकी बात जो नहीं बन रही है बहुत टाइम से, पूरे तरीके से डॉक्यूमेंटेशन जो भी है, या अगर आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे हो कि इस प्रोसेस में आए या ना आए, तो आपको इस चीज़ की भी क्लैरिटी मिल जाएगी। और मुझे कुछ लोगों के लिए ये ऐसा भी दिख रहा है कि आप फ्यूचर में अपने लिए बहुत अच्छी फैंसी सी कार खरीदने वाले हैं, ठीक है, जो आपका पूरा लाइफस्टाइल चेंज कर देगी, बिकॉज इसके लिए आप काफ़ी टाइम से ना वेट कर रहे थे, तो अब आपका वेट ख़त्म हो रहा है। और एक चीज़ और दिख रही है कि अम, देखो आज ना फुल मून का डे है और मून कार्ड हमारे पास है। अगर आपकी ज़िंदगी में शांति नहीं थी अभी तक तो शांति भी आएगी, पीस आएगा, आपकी सोल को पीस मिलेगा, बिकॉज जब तक माइंड में पीस नहीं है तो इंसान ठीक से काम नहीं कर सकता, उसको डिस्ट्रैक्शन मिलेगा ही मिलेगा। तो कुछ हद तक मुझे दिख रहा है कि आपकी लाइफ की जो सिचुएशन है बहुत वर्स्ट है, बिकॉज द हर्मिट कार्ड भी यहाँ है, लेकिन फिर भी यूनिवर्स आपके साथ हैं। जैसे वो बोल रहे हैं आपको कि हम आपके साथ हैं और हम आपके काम को बिगड़ने नहीं देंगे और आपको डायरेक्शंस देंगे कि आपको क्या आगे स्टेप लेने हैं। तो आपकी ओवरऑल देखो, अगर बहुत पैनिक सिचुएशन में हो, काम नहीं बन रहे हैं, परेशान हो रहे हो, तो ट्रस्ट मी डिवाइन आपकी हेल्प करने के लिए बिल्कुल रेडी हैं और वो आपके टाइम टाइम पर हेल्प भी कर देंगे। बस आपको अपने माइंड में एक बात बिठा के रखनी है, कुछ भी पर्सनली लेना नहीं है किसी की भी बात को, ठीक है। पर्सनली कुछ भी मत लीजिए। जब आपको लगता है कि अब ठीक टाइम है तो उसी टाइम अपना काम शुरू कर दो। कुछ अगर दिक्कतें आ रही हैं, रुकावटें आ रही हैं, वो आएंगी बिकॉज आप इस इस फेज़ में डाल दिए गए हैं, ठीक है। और इस इस फेज़ को ख़त्म करने के लिए आप एक्शन लेंगे और ये फेज़ ख़त्म भी हो जाएगा और डिवाइन की ब्लेसिंग guidance भी आपके साथ है, तो ऑब्वियसली ये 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 वाला फेज़ ख़त्म हो जाएगा आपकी लाइफ में। तो इसीलिए पैनिक होने की आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है। बस कुछ भी पर्सनली ना लेकर, चीज़ों को अवॉइड कर कर आपको आगे बढ़ना है, ठीक है। तो आपका ये फेस ख़त्म हो जाएगा और और मुझे लगता है तभी जब ये फेस ख़त्म होगा ना, आपके साथ आपके सोलमेट का आ, एक कनेक्शन फिर से बन जाएगा। या आपको कॉल कर लेंगे या आपको मैसेज कर लेंगे, मुझे ऐसा द, ऐसा दिख रहा है यहाँ पे, बिकॉज ये कम्युनिकेशन का कार्ड है, ये आप तक पहुँच जाएंगे ऐसा मुझे यहाँ लग रहा है। बट आपको थोड़े से एफर्ट्स लगाने हैं, इस सिचुएशन से खुद को निकालना है। जल्दी निकाल लोगे बिकॉज डिवाइन का सपोर्ट है, तो यस नेक्स्ट चैप्टर जो भी आ रहा है आपकी लाइफ में वो काफ़ी पीसफुल हो सकता है, ठीक है। इसलिए एक्शन अच्छा लीजिए। और देख लेते हैं गाइज और आप क्या अट्रैक्ट कर रहे हो, बिकॉज लव लाइफ से ज़्यादा कार्ड तो नहीं आए यहाँ पर फिलहाल। तो आपकी सिचुएशन ही जब इतनी ज़्यादा ख़राब हो रखी है अभी, तो सिचुएशन को ठीक कर, करने के लिए डिवाइन ने यहाँ पे आपको बताया है इस टाइम ना ब्रेव बनिए, ठीक है, ब्रेव बनिए और हिम्मत रखिए, सब ठीक हो जाएगा। और आपका नेक्स्ट फेज तो आपके लिए गुड लक लेकर आ ही रहा है ना, सपोर्ट लेकर आ रहा है आपके लिए, फुल डिवाइन का सपोर्ट मिलने वाला है आपको। मेमोरीज ऑफ लव, यस ये सोलमेट का कार्ड है। आपके सोलमेट के साथ हो सकता है कि नेक्स्ट फेज में ये पर्सन आए और आपको बताए अपनी फीलिंग्स, क्योंकि अभी तो ये सब कुछ छुपा रहे हैं। देखो फिर से ये टावर कार्ड ही आ गया। इस टावर को आपको ख़त्म करना पड़ेगा, इस टावर कार्ड को आपको ख़त्म करना पड़ेगा गाइज। इसके रहते तो फिर आपको पीस नहीं मिल सकता। इट्स ओके, थोड़ा सा वेटिंग गेम चलेगा अभी कुछ टाइम के लिए, लेकिन नेक्स्ट फेज में जब आप जाएंगे तो देखो आप ना overall wheel of fortune card जब आता है रीडिंग में तो ये हमें बताता है कि आगे आपके पास अबंडेंस आ रहा है, गुड लक आ रहा है, ठीक है। तो अभी बहुत ब्रेव बनकर इस कंडीशन को आपको सॉल्व करना है और आगे बढ़ना है अपनी लाइफ में, ठीक है। लोगों के चेहरे आपके सामने आएंगे नेक्स्ट फेज में, कौन आपका है कौन आपका नहीं है, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा आपको। आपको हो सकता है कि जिनके साथ आपके बहुत क्लोज रिलेशनशिप्स हैं उनके साथ आपको पता चलेगा। हो सकता है आपके फ्रेंड सर्कल में कोई आपको धोखा देने की कोशिश कर रहा है या फिर कोई रिलेटिव हो सकता है, ठीक है, उनके ट्रू कलर्स आपके सामने आ जाएंगे। आपकी लाइफ में ओवरऑल नेक्स्ट फेज में सन आ जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए आप होप ना खोइए, जितना हो सके मैनिफेस्ट करते ही रहिए अपनी ज़िंदगी में, आगे बढ़िए, अपनी हेल्थ का बहुत ध्यान रखिए। और हार्ट चाक्रा, आपका हार्ट चाक्रा बैलेंस होगा, आप ही का होगा बैलेंस सबसे पहले। और देन आपका अगर हार्ट चाक्रा ओपन, देखो हार्ट चाक्रा किसका ओपन होता है, जिसके पास harmony होती है, पीस होता है और बैलेंस होता है लाइफ में। तो ये कार्ड मुझे क्लियर बता रहा है, अगर नेक्स्ट फेज में आपका हार्ट चाक्रा बैलेंस हो रहा है या एक्टिव हो रहा है तो फिर इसका मतलब है कि आपके पास सन भी आ जाएगा, harmony भी आ जाएगी। और ये गुड लक तो बता ही रहा है कि यस, ये गुड लक आए आए ही इसलिए रहा है कि आपको आगे चलकर नेक्स्ट फेज में काफ़ी शांति और प्यार मिलेगा। आपका हार्ट चाकरा ओपन हो रहा है, ठीक है। तो पॉसिबिलिटीज़ हैं कि ये सोल कनेक्शन में अगर हार्ट चाकरा ओपन हो रहा है, हार्ट आपका हील हुआ है, तो यानी कि लव लाइफ में भी कुछ ना कुछ अच्छे इंप्रूवमेंट्स हो जाएंगे, तभी ये हार्ट चाकरा ओपन होगा। और आने वाला टाइम मतलब अच्छा है आपके कनेक्शन के लिए भी, ये चीज़ भी मैं देख रही हूँ, क्योंकि अगर ये रिजल्ट मिल रहा है हमें तो इसका मतलब है कि कुछ ज़्यादा जो बर्डन है अभी राइट now वो ख़त्म हो जाएगा आपके हार्ट पर से, यानी कि जो चीज़ें आपको आपके दिल को पेन पहुंचाती है, दर्द पहुंचाती है, वो चीज़ें ख़त्म हो जाएगी और आपका हार्ट चाकरा एक्टिव हो जाएगा। तो ये चीज़ अच्छी दिखी है। और वैसे भी हमारे पास सन कार्ड आया है ना यहाँ पर, तो ये कार्ड मुझे क्लियर बता रहा है। आप देखो सन और मून आ गए ना यहाँ पर, सन और मून। आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हो सकते हो, तो आपकी जर्नी बहुत टफ है, तो इसीलिए कोशिश कीजिए कि इस जर्नी में जितना हो सके खुद पर देखो, डिवाइन ना, ये यूनिवर्स, अगर आप एक ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं, आपको हर तरीके से परखना चाहेगी, हर तरीके से। इसीलिए वो आपकी ज़िंदगी में हर वो मुसीबत लेकर आएंगे और वो आपको देखेंगे कि आप कैसे इस मुसीबत से बाहर आएंगे। ये आपकी सोल एक्सपेंशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस जर्नी को एक्सेप्ट करो, हंस के करो, ये तो चैलेंजेस हैं, आप इनसे आगे बढ़ोगे, ऐसा ही फील कीजिए और, और साबित करके दिखाइए, ठीक है। एक बार एंजल आंसर्स देख लेते हैं आपके लिए क्या एंजल आंसर्स आएंगे, ये देख लेते हैं। Choose a new direction right now. सच में आपको एक नई डायरेक्शन चूज करने की ज़रूरत है, कुछ नया आप ज्वाइन कर सकते हैं, जो भी है। अगर आपकी कोई हॉबी है तो उसे फॉलो करना शुरू कर दो, अपना डाइट प्लान अच्छे से बनाना शुरू कर दो, because not the right time. अभी तो देखो कुछ भी ऐसा राइट टाइम नहीं है कि आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी, लेकिन अगर आप नए डायरेक्शन चूज़ करते हैं तो डेफिनेटली कुछ आउटपुट अच्छा ही मिलेगा आपको। Within the next few months में मुझे लगता है कि ये टावर मोमेंट ख़त्म हो जाएगा आपकी लाइफ से और आपको काफ़ी ज़्यादा हीलिंग और अबंडेंस फील होगा। ओके, ये चीज़ें दिख रही है। Within the next few months में ही होगा ये, अभी नहीं हो सकता because not the right time. Okay, लेकिन आपको नई डायरेक्शन चूज़ करने की ज़रूरत है। ये चीज़ें आप करिए अपनी ज़िंदगी में। और look for a sign. Universe आपसे साइंस के थ्रू ही बात करेंगे, तो साइन पर आपको फोकस करना है ऑल द टाइम. आपको क्या नंबर, क्या पैटर्न्स, पैटर्न आपको दिख रहे हैं, ठीक है, ये चीज़ें आप थोड़ा सा फोकस करना। यहाँ से मैं देख लेती हूँ आपके लिए क्या आएगा।
Okay, oh wow, we have yin and yang आ गया ना ट्विन फ्लेम कनेक्शन। अभी आपके इस ट्विन फ्लेम कनेक्शन का ये समझ लीजिए एक, एक एग्जाम हो रहा है जिसमें आपको प्रॉपर बैलेंस बना के चलना पड़ेगा। This is a tough time for you guys, so make your balance, make the balance in both areas, personal और प्रोफेशनल, ठीक है। तो ये इन चीज़ों की ज़रूरत है आपको। जो भी आपको लगता है कि आपके पास नेगेटिविटी आ रही है, आप उससे खुद ही दूर हो जाएं, ठीक है। और जब जब आपका बहुत ज़्यादा सर दर्द होने लग जाए लोगों की वजह से या किसी भी सिचुएशन की वजह से, उसी टाइम ना आंखें बंद करके सिर्फ अपने डिवाइन को याद करें, सिर्फ और सिर्फ अपने डिवाइन को, क्योंकि वो आपको पॉजिटिविटी देंगे और वैसे भी वो अपनी हेल्प भेजेंगे, तो वो आप आपकी सिचुएशन को समझ के जो मदद बन, बन पाएगी वो आप तक ज़रूर से ज़रूर भेजेंगे, ठीक है। तो आंखें बंद करके जब आपको लगे सिचुएशन बहुत वर्स्ट हो गई, मेरे पीस के अगेंस्ट हो रही है, तो तभी के तभी आपको अपनी आंखें बंद करके डिवाइन को याद करना है, बस सिर्फ और सिर्फ डिवाइन को याद करना है, क्योंकि वही आपको हर एक मुसीबत से बाहर निकालेंगे, हर एक मुसीबत से बाहर। आपको चीखना नहीं है, चिल्लाना नहीं है, परेशान नहीं होना है, आपको अपने डिवाइन पर भरोसा रख के उनको याद करना है और उनसे मदद मांगनी है। इतना आप कीजिए, बिकॉज आप एक ऐसे पर्सन हैं जो अपनी कम्युनिटी में फेमस हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा अप्रिशिएशन, ब्लेसिंग्स मिलेगी आपको, तो ये मैटर करता है ना आपके लिए, बाकी चीज़ें नहीं। इसीलिए खुश रहने की कोशिश कीजिए गाइज ऑल द टाइम। और देखो आर्कएंजल मेटाट्रॉन का आपके पास साथ है, तो ये तो आपका पीस बनाने में हम मदद करेंगे ही करेंगे, ठीक है। इसीलिए आप पैनिक ना हुआ करें, जितना हो सके अपनी अबंडेंस पर अपने टारगेट्स को कंप्लीट करने की कोशिश करिए। और नेक्स्ट फेज सच में आपकी लाइफ में खूबसूरत होगा, जिसमें व्हील ऑफ फॉर्चून के साथ आपका हार्ट चक्रा ओपन हो रहा है। इसका मतलब बहुत सारी परेशानियां, प्रॉब्लम्स सब खत्म हो जाएंगी लाइफ से, ठीक है। So all the best guys, new phase के लिए, एक न्यू चैप्टर के लिए। और जितना हो सके अभी बैलेंस बनाइए, इस टावर मोमेंट को ख़त्म करेंगे तो नेक्स्ट आपका फेज स्टार्ट हो जाएगा जिसमें आपको काफ़ी हीलिंग अबंडेंस फील होगी। Okay, this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चैनल पर अगर आप यहाँ नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइस, बाय, टेक केयर।